हेलो स्ट्रेंट्स बचो आज हम चेप्टर 10 में पढ़ेंगे एक्सरसाइज 10.5 जिसमें आपको सब्ट्रेक्शन करना है सब्ट्रेक्शन वैसी करने है जैसे आपने एडिशन किया था वैसे बिल्कुल सब्ट्रेक्शन करना है करना केपा है बचो केबल आप सब्राइट करते जाए और मेटर को मेटर से सब्राइट कर दीजे सेंति मेटर को सेंति मेटर सेंति मेटर जैसनी हम पर लिखा है 72 मेटर एंद 32 मेटर 14 centimeter okay अब इन्सको सब्ट्रेट करिए जीरो माइनस फोर तो जीरो इस smaller than four so take borrow from 10s यहापर केते हो जाए बच्चे 10 10 माइनस 4 6 and 9 माइनस 1 8 okay अब यह कितने हो गए बच्चो 86 centimeter कितने आ गए हापर 86 centimeter और मीटर में अब यहाँ पर कितना बच्चा 2 की स्थान पर 1 1-2 1 is less than 2 so क्या करना है बच्चो take borrow once again 11-2 यानि 9 11-2 9 7 की स्थान पर क्या हो जाए गा 6 6-3 is equal to 3 तो कितने हो जाएगा यहाँ पर बच्चो 39 meter कितने हो जाएगा 39 meter and 86 centimeter इसी प्रकार से आप लोगों को यहाँ पर भी करना है जीरो दिखें यहाँ पर दिया है 98,000 यह 98,000 यह 98 kilometer 39 kilometer and 156 meter है बच्चो इसको भी आप जैसे first question को हमने subject किया है ऐसे ही आप first, second, third सारे questions को complete कीजिए और इस work को आप अपने book में ही solve करेंगे तो अब आप लोगों को समझ में आ गया है कि आपको करना क्या है कि इन सारे questions को अपने book में fill कर लेंगे और जो question number B है उसे आपको करना है यह भी आपका difference है difference यानि subtract करना है तो इसके लिए क्या करना है कि जो subtraction दिया है न बच्चो सबसे पहले जो first hand है माइनिट उसको आप लिखेंगे उपर इस कहसे के first step में second line में आपको लिखना है क्या लिखना है आपको subtract और जो इसका answer होगा वो हो जागर difference हमने पढ़ाने इस chapter को सुरू करने से पहले आपको बताया था कि जब difference find करना होता है तो कैसे लिखना होता है yes right hand column जैसे first को लिख आप अपको लिखना है ओकी और यह अगर रुपये पैसे है तो रुपये पैसे में लिखे हैं और यह दिते पैसे में मिली लीटर देते हैं या किलो मीटर देते हैं तो बचो यानी यूनिट जो होती है उसी यूनिट से सब्ट्रेक होती है जैसे हमने मीटर को मीटर से सब्ट्रेक किया सेंटी मीटर को सेंटी मीटर से सब्ट्रेक करेंगे किलो मीटर को किलो मीटर से एंड मीटर को मीटर से इसे पहले अपने money chapter पढ़ा था ना उसमें भी ऐसे था उसमें तो रुपे पैसे था तो यह कहने का मतलब यह है बच्चो कि अब आप लोगों को इने column में लिखना है और सबसे पहले आपको लिखना है minute minute के नीचे लिखना है सब्ट्रेंड और जो सब्ट्रेंड करने पर आंसर आता उसको हम लिखते हैं difference अब आप सब लोग कर लेंगे यह work जल से चलत अपना work complete कीजिए और हमें यहाँ पर correction के लिए send कर दीजिए ओके और सभी बच्चे अपना work बच्चेंगे यह दि कोई आपको problem होती है तो आप को first question के according ही लिखना है चीके क्या लिखा है जैसे meter centimeter लिखा है ऐसे आप इसमें भी करेंगे और बस digit और digit होने चीए ताकि आपको subtract करने में आसानी हो साथ में subtraction यानि minus का sign भी लगाएंगे ओके तो बच्चों आप सब को समझ में आगे ओके bye bye have a nice day